rj Surabhi Saxena के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है दोस्तों। बचपन से हम और आप vikram वेताल की कहानी सुनते आ रहे हैं कि किस तरह बेताल राजा विक्रमादित्य को अपनी कहानियों के जाल में फंसाता है और हर बार एक ऐसा सवाल खड़ा कर देता है कि राजा को उस सवाल का जवाब देना ही पड़ता है। और असल में बेताल ने राजा विक्रमादित्य के सामने एक शर्त रखी थी कि उसे चुप रहना होगा और अगर प्रश्न का उत्तर जानते हुए भी वो चुप रहा तो बेताल उसके सर का टुकड़ा टुकड़ा कर देगा और वो बोला तो बेताल दोबारा उसी पेड़ पर लटक जाएगा। ये कहानी दोस्तों बचपन में हर किसी ने सुनी होगी। फिर राजा वहां से उसे खींचता है और योगी के पास ले जाता है। तो दोस्तों निर्देशक पुष्कर गायत्री की vikram vedha, जी हाँ vikram vedha, उस मूवी का आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं। vikram vedha का जो कहानी का प्लॉट है वो कुछ इसी आधार पर है। vikram vedha के बारे में जब खबरें आ रही थी तो मैंने vikram vedha का रिसर्च किया, तो उस दौरान मुझे तमिल की एक फिल्म मिली जो कि 2017 में बनाई गई थी vikram vedha, जिसके मुख्य कलाकार थे माधवन और विजय सेतुपति। तो आर माधवन और विजय सेतुपति के ऊपर पहले ये फिल्म सेम टॉपिक पर तमिल में बन चुकी है दोस्तों। और जब मैं उस फिल्म को देख रही थी तो मुझे उसे देखकर काफी इंटरेस्ट लग रहा था, काफी अच्छा लग रहा था और मैंने उसे पूरा देखा। और उसमें काफी ऐसे सीन्स थे, सवाल थे जो vikram और बेताल की कहानी से मिलते जुलते थे। जैसा कि मैंने शुरुआत में आपको vikram और बेताल की एक कहानी सुनाई, कुछ उसी तरह से ये इसी टेक्स्ट पर ये पिक्चर बनाई गई थी। और तमिल में जो मैंने देखी आर माधवन और सेतुपति जी की, वो मुझे काफी इंटरेस्टिंग लगी थी। अब बात करते हैं हिंदी फिल्म की, जिसे पुष्कर गायत्री ने बनाया है। स्पेशल टास्क फोर्स का एक अफसर है इसमें सैफ अली खान, और वेधा मैंने बेताल बना हुआ है, गैंगस्टर है hrithik roshan. निर्देशक द्वारा पुष्कर गायत्री ने इसी नाम से तमिल में सुपरहिट फिल्म दी है और वही अब हिंदी में इसका हाथ आजमाना चाहते हैं। इसकी मूल फिल्म में आर माधवन और विजय सेतुपति थे। आर माधवन और विजय सेतुपति ने vikram वेताल की पौराणिक परिकल्पना को पुलिस और अधिकारी के साथ जोड़कर ऐसी कहानी और ऐसी एक्टिंग की जब आपके मन में अच्छाई और बुराई के बीच एक लाइन ब्लर हो जाती है, आप समझ नहीं पाते कि कौन सही है कौन गलत है। अब हिंदी की बात करें तो हिंदी में चोर पुलिस की कहानी है। vikram और उसकी स्पेशल टास्क फोर्स का यहाँ गठन होता है। वो एक खूंखार अपराधी शातिर गैंगस्टर वेधा को पकड़ते हैं या उसे पकड़ना चाहते हैं। बट आपको बता दें कि अंडरग्राउंड हो चुका वेधा अपने बिल से निकलने के लिए उसको vikram की जो टीम है वो जाल बिछाती है। तो अचानक क्या होता है कि यहाँ पर वेधा खुद टपक जाता है, यानी प्रकट हो जाता है और खुद आता है और आत्मसमर्पण कर लेता है। अब यहाँ पर वकील की पत्नी के रूप में राधिका आप्टे है और vikram की पत्नी यानी वकील बनी होती है राधिका आप्टे, वो वेधा के लिए काम करती है। जहां vikram vedha को पकड़ना चाहता है, वहीं उसकी पत्नी वेधा को बचाना चाहती है। और यहाँ पर शुरू होता है vikram vedha और vikram की पत्नी का चूहे बिल्ली का खेल। यहाँ पर उसकी बीवी और जो पूरी टीम होती है, vikram की बीवी की टीम होती है, जो वकील होती है, वो उसका जो बॉस होता है, वो सब मिलकर वेधा को बचाना चाहते हैं। तो यहाँ पर vikram का जिगरी यार अब्बास, उसकी बीवी, उसकी पूरी टीम शामिल होती है। दूसरी तरफ वेधा के पक्ष में उसका भाई चंदा और बबलू गैंग के हिस्सा बन जाते हैं। यहाँ पर vikram vedha को अपनी जांबाजी से पकड़ लेता है, लेकिन वही होता है कि वेधा जो है वो कुछ कहानियां, कुछ प्रश्न के ऐसे जाल फेंकता है कि vikram उस उलझ जाता है। vikram उसके सवाल ढूंढने के चक्कर में वेधा जो है वहां से भाग जाता है। और यहाँ पर दिखाया गया है कि सफेद जितना उजला है उतना उजला है नहीं, और जिस काले को वो गहरा समझता है वो उतना स्याह यानी काला नहीं है। कहानियों के मकड़ जाल के बाद vikram vedha को पकड़ पाता है या नहीं, ये जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। लेकिन अगर आपने तमिल की फिल्म देखी हुई है, तमिल फिल्म देखी हुई है vikram vedha, तो आपको कहानी का प्लॉट, कहानी का स्टोरी, कहानी का एंड समझ में आ जाएगा। यहाँ पर हम बात करते हैं पुष्कर गायत्री की फिल्म के प्लॉट को डेवलप करने की तरीके को। उसमें ज्यादा समय लेती है। फिल्म का पहला भाग काफी लंबा है, खिंचा हुआ है। hrithik roshan की एंट्री काफी लेट होती है और जब सैफ और hrithik roshan सामने आते हैं एक दूसरे के, तब कहानी में जान आ जाती है। और दूसरे भाग में फिल्म एकदम टर्न ट्विस्ट के साथ एकदम भागना शुरू कर देती है। ऋतिक की हर कहानी के बाद एक सवाल और सवाल में छिपा एक राज हमारे अंदर एक क्यूरोसिटी जगाता है, दिलचस्पी जगाता है। निर्देशक पुष्कर गायत्री ने अपनी जुगलबंदी में कानपुर लखनऊ के फिल्म के बैकड्रॉप को पेश किया है। इसमें कोई शक नहीं है कि सिनेमेटोग्राफर पी एस विनोद के कैमरे के लेंस से लखनऊ और कानपुर को एक अलग अंदाज में देखने का मौका यहाँ मिल रहा है। एक्शन जो है वो रोमांच और रोंगटे खड़े कर देने वाला है। चेंजिंग सीन, रेलवे यार्ड के कंटेंट का दृश्य, फिल्म की लंबाई की कमी यहाँ पर हो सकती है। फिल्म में सैफ, राधिका, योगी, रोहित और योगिता की प्रेम कहानी को थोड़ा और डेवलप किया जा सकता था, लेकिन यहाँ पर लव स्टोरी नहीं थी सिवाय लड़ाई और मार झगड़े के, तो वो थोड़ा ज्यादा हो गया और ये कम रह गया। निर्देशक ने हिंदी फिल्म में और मूल फिल्म की तुलना में कोई खास बदलाव नहीं किया है और कुछ सवाल हैं जो पूरे नहीं हो पाते हैं, जैसे वेधा अपने इलाके का मसीहा क्यों है, चंदा चोरी करके क्यों भागती है। मगर फिल्म का क्लाइमेक्स जो है वो एंड में बाजी मार लेता है। बैकग्राउंड स्कोर दमदार है। संगीत की बात बात करें तो अल्कोहलिया गाने में ऋतिक के डांस का जलवा और कोरियोग्राफर की बेहतरीन कोरियोग्राफी देखने को मिलती है। मगर इस सब के बावजूद आप ये सोच सकते हैं कि अचानक एक गैंगस्टर की लाइफ में ये गाना कहाँ से आ जाता है। हालांकि फिल्म में जीना इसी का नाम है और गाने को बहुत ही खूबसूरती से पिरोया गया है, लेकिन ओवरऑल फिल्म को जब आप देखेंगे तो आप खुद कहेंगे कि ये vikram vedha जो फिल्म है वो ऋतिक की फिल्म है, तो ये बात बिल्कुल गलत नहीं होगी। वेधा के दो पहलू दिखाए गए हैं इसमें, एक निर्मम हत्यारा है तो दूसरा जज्बाती भाई बना है। दोनों ही पहलुओं को ऋतिक ने बड़ी खूबसूरती से साकार किया है। ऋतिक की एंट्री काफी धांसू है, वे किरदार की परतों को जीने में सफल रहे हैं। ऋतिक के साथ साथ सैफ भी फिल्म का एक बहुत बड़ा आधार स्तंभ साबित हुए हैं। एक ईमानदार कॉप के तौर पर उन्होंने इस पहलू को बहुत खूबसूरती से निभाया है और सैफ अली खान ने भी काफी अच्छा काम यहाँ पर किया है। अच्छाई और बुराई के बीच सैफ को झूलता दिखाया जाता है, लेकिन सैफ का प्रेजेंस फिल्म में बहुत बेहतरीन लग रहा है और इन दोनों कलाकारों ने कलाकारी से सिनेमा का एक जो एक सिनेमा लुप्त हो रहा है उसको दोबारा कामयाब हुए हैं ये वापस लाने में। वहीं राधिका आप्टे ने अपनी सीमित स्क्रीन स्पेस से अपनी भूमिका में न्याय किया है। फिल्म का सरप्राइज पैकेज है शारिब हाशमी। शारिब हमेशा से बहुत अच्छे अभिनेता रहे हैं, उन्हें अपनी अदाकारी दिखाने का पूरा मौका मिला है। रोहित शराफ अच्छे लग रहे हैं। सत्यदीप मिश्रा, योगिता बिहानी भी एक बहुत अच्छे कलाकार के तौर पर इस फिल्म में उभर कर सामने आ रहे हैं। अब आप क्यों देखें इस फिल्म? एक्शन मसाला फिल्मों के शौकीन हैं और ऋतिक और सैफ को पसंद करते हैं और देखना चाहते हैं ये फिल्म, काफी अच्छे समय के बाद ये फिल्म आई है तो आप इसे जरूर देख सकते हैं। ये एक, एक बहुत अच्छी फिल्म आपके लिए साबित हो सकती है। आप जाएंगे इसे देखने के लिए तो आपको उतनी बुरी नहीं लगेगी। हालांकि रेटिंग की बात करें तो अगर हम के आर के की बात करें तो के आर के ने तो कह दिया है कि ये बिल्कुल ही टाइम वेस्ट फिल्म है और उन्होंने भी कम स्टार दिए हैं। तो अगर रेटिंग की हम बात करें तो इसमें अभी तक क्रिटिक्स की ओर से साढ़े तीन स्टार दिए गए हैं, लेकिन अगर हम एज अ एज अ व्यूअर या एज अ फैन दे, देखते हैं तो हमें इसको हम भी इसे चार स्टार दे सकते हैं क्योंकि इतनी बुरी नहीं है। आ, बहुत समय के बाद इतनी अच्छी मूवी सामने आई है। तो I hope कि आपको ये मूवी का रिव्यू अच्छा लगा होगा। अगर हाँ तो कमेंट करें, लाइक करें, शेयर।